अगर दोस्तों आप बैंक ऑफ इंडिया की mobile banking को शुरू करते हैं तो यहाँ पर आपको तीन से चार फायदे देखने को मिल जाते हैं। पहला फायदा है कि गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम जैसे आपको एप्लीकेशन को यूज़ नहीं करना है। दूसरा दोस्तों फायदा मिल जाता है कि आप बैंक ऑफ इंडिया की mobile banking के थ्रू सभी आप काम कर सकते हो, किसी से लेन देन भी कर सकते हो, सभी काम कर सकते हो। तीसरा फायदा ये मिल जाता है कि अगर आपने फिजिकल debit card ऑर्डर कर दिया था लेकिन अभी तक आपको debit card ऑर्डर कर दिया लेकिन आपका debit card कहीं खो गया या टूट गया तो यहाँ पर आपको बैंक ऑफ इंडिया की mobile banking के अंदर आपको यहाँ पर virtual debit card भी देखने को मिल जाता है, जिससे दोस्तों ट्रांजेक्शन वगैरह भी आप कर सकते हो। चौथा फायदा दोस्तों ये देखने को मिल जाता है कि बैंक ऑफ इंडिया की mobile banking को अगर आप शुरू करते हैं तो यहाँ पर कोई भी रिस्क वगैरह कुछ भी नहीं है। बड़ी आसानी के साथ में दोस्तों इस पर आप registration कर सकते हैं और इसकी mobile banking को यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर किसी भी प्रकार से कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। सो आज की इस video में दोस्तों बैंक ऑफ इंडिया के अंदर mobile banking को कैसे शुरू करना है, कैसे आपको registration करना है, इसका लाइव प्रोसेस आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों एक बात ये आपको ध्यान रखना कि आपको virtual debit card भी मिल जाता है, वो कैसे आपको अप्लाई करना रहेगा वो भी आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। तो वीडियो को बस कंटिन्यू देखना है, साथ ही अगर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। अब दोस्तों बैंक ऑफ इंडिया की mobile banking को कैसे शुरू करना है, क्या हम बिना एटीएम कार्ड के शुरू कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में पूरा complete process आपको जानने को मिलेगा। अब इसके लिए सबसे पहले दोस्तों अपने मोबाइल फोन में आप प्ले स्टोर open करेंगे। प्ले स्टोर open करने के बाद में दोस्तों आप यहां पर सर्च करेंगे boi, तो यहां पर आपको बैंक ऑफ इंडिया की mobile banking वाली एप्लीकेशन मिल जाएगी। इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद में इस एप्लीकेशन को open करेंगे। open करने के बाद में कुछ इस तरीके से इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आप स्किप भी कर सकते हैं, इस अकाउंट के बारे में ही बताया गया है। तो नेक्स्ट करेंगे। यहाँ पर भी दोस्तों देख सकते हैं आपको बताया गया, तो आपको यहाँ पर डायरेक्ट आप देख सकते हैं कि boi mobile banking, आपको यहाँ पर प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक कर देना है। इसके साथ में दोस्तों कुछ परमिशंस होगी जिन्हें आपको अलाउ कर देना है। तो सभी परमिशंस को आपको यहाँ पर अलाउ करने के बाद में फाइनली ये वाला इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर उससे पहले बता दें कि बैंक ऑफ इंडिया में अगर आप mobile banking को शुरू करना चाहते हैं तो आपकी बैंक अकाउंट से मोबाइल नंबर लिंक होना जरूरी है। अगर मोबाइल नंबर नहीं लिंक होगा तो यहाँ पर आप इसकी mobile banking को नहीं शुरू कर सकते हैं। यहाँ पर आपको virtual debit card भी देखने को मिल जाता है। तो साथ ही दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं वही मोबाइल नंबर आपके मोबाइल सिम में, मोबाइल फ़ोन में पड़ा हुआ होना चाहिए। इसके बाद में यहाँ पर आप देखेंगे सेंड वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर आपके एप्लीकेशन का वेरिफिकेशन किया जाएगा आपकी boi banking के द्वारा। तो यहाँ पर दोस्तों थोड़ा सा अगर आप वेट करें तो यहाँ पर वेट कर सकते हैं, अगर थोड़ा सा टाइम लगता है। फाइनली इसके बाद में देख सकते हैं यहाँ पर आपको इस तरीके से कंग्रेचुलेशंस का मैसेज देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि your account has been reactivated successfully. नया हो या फिर पुराना हो, आपको इसी प्रोसेस को फॉलो करना होगा, तभी यहाँ पर आप registration कर पाओगे। registration करने के लिए यहाँ पर कोई भी debit card की ज़रूरत नहीं है, बिना debit card के आप इसकी mobile banking को शुरू कर सकते हैं। अब इसके बाद में यहाँ पर लॉगिन टू एम बैंकिंग के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। अब इस तरीके से इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर सबसे पहले अगर आप फर्स्ट टाइम पर करेंगे ना तो यहाँ पर कौन कौन सी चीज़ आपको करना होगा।
तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि आपको लॉगिन आईडी यहाँ पर बनाने की ज़रूरत नहीं है। आपका जो डिफ़ॉल्ट आपकी बैंक से मोबाइल नंबर लिंक होगा वही मोबाइल नंबर यहाँ पर आपका user id बन जाएगा। अब यहाँ पर आपको पासवर्ड कैसे लेना होगा, तो पासवर्ड के लिए दोस्तों देखेंगे फॉरगेट लॉगिन पिन का ऑप्शन मिल जाएगा। इस ऑप्शन पर दोस्तों आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर जैसे दोस्तों आप क्लिक कर देंगे तो इंटर ओटीपी का ऑप्शन मिलेगा। अब यहाँ पर ओटीपी ऑटोमेटिक आपके फ़ोन में फिल हो जाएगी, जैसा कि हमारे में फिल हो गई है। यहाँ पर वेरीफाई के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि इंटर ट्रांजैक्शन पासवर्ड मांगा जाएगा, तो इंटर ट्रांजैक्शन जो पासवर्ड है वो आप डाल देंगे। अब यहाँ पर आपके पास अगर ट्रांजैक्शन पासवर्ड नहीं है तो यहाँ पर आप फंस जाएंगे। तो इसके लिए दोस्तों फंसने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इसके लिए आपके पास debit card होना चाहिए। अब यहाँ पर हमें ट्रांजैक्शन पासवर्ड बनाना होगा, तो यहाँ पर फॉरगेट ट्रांजैक्शन पासवर्ड वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको इस तरीके से इंटरफेस मिल जाएगा। तो यहाँ पर अपना आप जो फिजिकल आपके पास debit card है वो यहाँ पर debit card नंबर डालेंगे, एक्सपायरी डेट डालेंगे और यहाँ पर एटीएम पिन डाल देंगे, जो भी आपका एटीएम पिन पहले से बना हुआ हो। वो पिन डालने के बाद में वेरीफाई के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर आपका जो ट्रांजैक्शन पासवर्ड है वो बना दिया जाएगा और इसके बाद में बैक वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, वही ट्रांजैक्शन पासवर्ड आप यहाँ पर फिल करेंगे और पासवर्ड को फिल करने के बाद में सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। अब जैसे दोस्तों सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पर आप, आपको लॉगिन पिन बनाना होगा। जो जो एप्लीकेशन में आप registration कर रहे हैं इसे लॉगिन करने के लिए आपको पिन बनाना होगा। पिन बनाने के लिए यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं आपको इस टाइप से बना देना है। ये ध्यान रखिए पहले उस पिन को आपने इस एप्लीकेशन में क्रिएट ना किया हो। इसके बाद में यहाँ पर अपना न्यू पिन सेट करेंगे, वही पिन को री एंटर करेंगे। दोस्तों पिन बनाने से एक बात और हम यहाँ पर पहले बता दें कि जो यहाँ पर आपको अंक देखने को मिलेंगे तो इस प्रकार से आपको पिन नहीं बनाना है। पिन को टाइप करने के बाद में सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। अब जैसे दोस्तों सबमिट वाले बटन पर क्लिक करेंगे आपके सामने देख सकते हैं कि login pin has been set successfully. Okay वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे, मोबाइल नंबर फिल करेंगे, जो अभी हमने पिन को क्रिएट किया है वो डालेंगे और लॉगिन करेंगे। अब जैसे दोस्तों आप लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो सक्सेसफुल आप अपनी bank of India की एम बैंकिंग एप्लीकेशन में लॉगिन हो जाएंगे। अब यहाँ पर आप पूछेंगे भैया आपको कार्ड कहाँ से देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कार्ड सर्विस का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है, debit card वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करेंगे आप अपने अकाउंट नंबर को सिलेक्ट कर लेंगे और ओके के बटन पर क्लिक कर देंगे। इतना करने के बाद में आपका वही वाला फिजिकल वाला कार्ड नंबर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आप क्लिक कर देंगे और जैसे दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपका यहाँ पर जो फिजिकल कार्ड है वही वाला कार्ड देखने को मिल जाएगा। यहीं से इस कार्ड का पिन जनरेट कर सकते हैं, पिन को चेंज कर सकते हैं, लिमिट को इंटरफेस कर सकते हैं, सब कुछ यहाँ पर दोस्तों आप कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से दोस्तों bank of India में आप यहाँ पर उसकी एम बैंकिंग को शुरू कर सकते हैं, mobile banking को कुछ इस तरीके से शुरू कर सकते हैं। इसका registration करने का हमने आपको complete process आपको बता दिया। सो अगर आपको वीडियो में जानकारी सही लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।